ब्रॉडवे तोहडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा हकीकत दी उडाएं नमश्पा जोस्तर मैं अधर जीट ब्रॉड में अभीकेशन सर्दूसी से कोशिश होती है इस चैनल से इस मंच से लगातार आपको लेटेस्ट और इंपॉर्टन इंफरमिशन के साथ चोड़ें सो उसी कड़ी में आज का जो टॉपिक है इस अर्लेटेट टू कैनेडा कैनेडा के कुछ खास पांच इंसिटूट मैं आपको बताऊंगा जिनकी कुछ खास विशेशता हैं चाहे वो बी आर को लेके फी स्ट्रक्चर को लेके कोर्स ओप्शन को लेके कई तरह से ये अब सबसे बड़ा जो बेनिफिट यहां पे जाने का है इस अब सबसे बड़ा बेनिफिट यह है कि आप एक डिग्री गेन करेंगे फास्टेस्ट पी आर भी गेन करेंगे और इन सबसे उपर यह डिग्री का जो फी स्ट्रक्चर एट इस लोर देन मैनी कॉलेजिस सो हम जब कॉलेज जाने की बात करते हैं तो एवरेज फी स्ट्रक्चर जो कैनेडा का निकल के आता है कॉलेजिस का वो आलवेज अराउंड बारा साड़े बारा हाजार रहता है कुछ एक दो कॉलेजिस को छोड़के जिनके फी स्ट्रक्चर कम है जिनका नाम मैं आपके जाके लूँगा सो उनके कमपरिटिबली इस यूनिवरस्टी की एक साल की फी से ओनली 11,500 विच इस वेरी रीजनेबल वेन वी कंपेर तो एनी यूनिवरस्टी इन कैनेडा और फास्टेस्ट पी आर न्यू फांडलेंड में वैसे भी है को आप मिल गया सो जॉब को लेकि या करियर पॉसिबिलिटीज को लेकि किसी तरह की कुई कन्फूशन आपके माइड में नहीं होनी चाहिए सबसे बड़ा चाम इस का फेमस होने का जो कारण है वो यही है कि यहां का फी स्ट्रक्चर इस वन उफ बेस्टेस्ट और लोएस्ट और अफॉड़ेबल और राउंड 9500 एलोए की फीज डालके यहां नॉमली जो फीज है वो बंवे सो पचासनाइं डू फाइजिरो है सो काफी रीजनेबल फी स्ट्रक्चर है यहां पर पहले तीन कोर्षेस होते थे डंबी अ का बिजनस का אड अब इछल्डृूट का अब इधनें तीन नए कोर्सीज यहां जिसमें ब्रू आडियो विडिएटिंग का इवर्ड का है इस तरह से तीन यहां की खासियत यह है कि यहां का जो अर्ली चाल्डूड कोर्स सरफ इसी कॉलेज का वो पी एक्यू के टेगरी में आता है जानी कि उसके बाद जो पी आ रहे वो डिरेक्टली अप्लाई होता है आपको वर्क पमिट भी लेने भी जरूरत नहीं है So that is the charm of this college. Now the next college that I'm going to talk is also of Montreal और इसका नाम है St.Michel St.Michel College के जो सबसे बड़े benefit हैं कि जब हम किसी unknown country में जाते हैं नहीं देश में जाते हैं तो सबसे पहले हम परेशान होते हैं एरपोर्ट से जाने के लिए, accommodation के लिए, food के लिए. So ये St.Michel problem जो college है ये आपकी वो सारी problems solve करता है. जी हां इसका fee structure is around 13-14,000 बड़ ये आपको एरपोर्ट से ले जाने, accommodation देने, plus one to two month का meal provide करना, मतलब खाना भी उसके इलावा laptop, mobile, so इस तरह की कई facility, insurance, जैसे की Canada College में में जो health insurance है वो included नहीं हैं आपको extra लेना वड़ता है. So, इसकी जो cost है, इसके बीच में insurance is included. So, overall अगर आप as a package बात करोगे, it is more cheaper than many colleges. So, चीजों को समझने की ज़रूरत होती है, just price tag नहीं देखना चाहिए, price tag के साथ में additional services क्या है, additional benefit उस institute से क्या है, बड़े फैदे क्या हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें भी consider करने चाहिए. Courses की बात करें, तो number of courses की option है इस college में, so बे फिकर होके आप apply कर सितने हैं. The next institute that I am going to talk is Elgoma University. जी हाँ, इसका campus जो है, one is based in Toronto, another one is in Salsu, Mary. Now, दोनों में आप जा सकते हो, दोनों जगा degrees programs अभेलेबल हैं, और काफी famous university है, although it's a private university, but at the same time, it's very reputed university. Around 20,000 के आसपास इसका fee structure रहता है, सबसे बड़ा benefit यह है, कि अगर आप इसके Salsu, Mary campus में जाते हैं, admission लेते हैं, तो then Salsu, Mary comes under RNIP, Regional Nomination Immigration Program. So, उसके कारण जो PR है, that is very fast, because यहाँ से आप लेंगे degree, और जो one of the fastest degree भी है, और definitely, फिर अगर वो Salsu, Mary में है, तो it's a win-win situation, पीछे मुड के जिंदगी में आपको कभी देखना नहीं पड़ेगा. Now, the next and the last one is a Milestone College. Milestone College, जो कि पिछले कुछ समय से काफी famous हो रहा है, काफी facilities बच्चों को provide कर रहा है, और सबसे जो main reason इसका list में रखने का मेरा है, वो यह है कि इनका जो computer sport का program है, जो mostly non-medical student के लिए तो best course है, otherwise भी अगर किसी trade में आप पढ़े हो, लेकिन आपके पास computer का subject था, mathematics, mandatory नहीं है, लेकिन preferably हो तो बहुत अच्छी बात है, तो आप यह course ले सकते हो, यह course भी early childhood Canada college की तरह PEQ category में आता है, मतलब उसके बाद आप direct PR apply कर सकते हैं, ऐसे courses हर college में और हर course में यह options नहीं मिलती, बहुत limited approvals होते हैं colleges के PEQ को लेके, so PEQ को लेके यह relaxation milestone college आपको IT courses में दे सकता है, सु आके भी information के साथ जुड़े रहें और Broadway की services लेना चाहते हैं, तो हमारे team के साथ आप contact कर सकते हैं, video call कर सकते हैं, हमारी website पे जाके और call कर सकते हैं 90238 90238 चैनल को subscribe करके रखें, इसी तरह भी latest और important information आप तक हम पंचाते रहेंगे, Hello friends, मैं अमर्जीर Broadway Immigration Services कोशिच रहती है latest और important information and every issue related to study visa उसके related आपको सारी जानकारियां हम लगातार देते रहें, उसके लिए important है कि आप इस चैनल को subscribe करके रखें, ताकि हर latest video आप तक सबसे पहले पहुंच सके, Secondly, Broadway Immigration providing your online services, हम इंडिया की ऐसी पहली company हैं जो आपको online video counseling घर बैठे प्रवाइड कर रहे हैं, तो आपको simply हमारी website पर जाना है that is broadwaystudy.com और वहां पर जाके आप अपनी basic information थोड़ी सी बरेंगे, उसके बाद OTP receive करने के बाद you can connect directly to our online counselors, जिनके साथ आप direct video counseling ले सकते हैं, बिना रुके, बिना किसे परिशानी के, आप किसी भी stage पे हमारे office visit करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप घर बेठे अपनी application को start करने से लेके वीजा तरका सफर हमारे साथ कर सकते हैं, आप सारी services हमारे साथ online ले सकते हैं, तो आज के लिए इतना चलते हैं शो की तरफ प्रॉडवे तो हडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा अकीकत दी उडान